तो गाइज आपको व्हाट्सएप पर जाकर किसी भी चैट पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप देखेंगे इस टाइप का इंटरफेस दिखाना है और आपको यहाँ पर हेलो लिख देना है। यहाँ पे हमने हेलो मैसेज कर दिया। अब दोस्तों यहाँ पे उस बंदे के पास में चला गया। अब दोस्तों यहाँ पे मुझे इसको एडिट करना है तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर इसको मैं लॉन्ग प्रेस करूँगा दोस्तों। यहाँ पर मुझे एडिट करना है तो हेलो को लॉन्ग प्रेस करूंगा और यहाँ पर ऊपर थ्री डॉट्स पे क्लिक करके नीचे आप देखेंगे एडिट का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पे इन्फो कॉपी, और अब इसके बाद में एडिट का ऑप्शन और दिखने लग गया। तो हम एडिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर हेलो की जगह मुझे कुछ भी एडिट करना है, जैसे कि यहाँ पे मान लो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, यहाँ पे लिखूँगा हाय और जान में यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है। अब मैंने यहाँ पे हाय जान लिख दिया। अब मैं यहाँ पे इसको सेंड कर दूंगा दोस्तों। यहाँ पे नॉर्मली सेंड करना होता है। अब यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं ये मैसेज दोनों को चला जाएगा। This message was edited for everyone in this chat on the latest version of WhatsApp. हाँ दोस्तों, तो अब दोस्तों यहाँ पर ये उन लोगों को मिला है जिन्होंने यहाँ पे व्हाट्सअप का जो लेटेस्ट वर्जन है वो अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर रखा है, यानी व्हाट्सअप को अपडेट कर रखा है, उनको ये फीचर मिल जाएगा दोस्तों। और जिनको नहीं मिला उनको कुछ टाइम बाद में मिल जाएगा, क्योंकि दोस्तों ये अभी बीटा वर्जन में चल रहा है, लेकिन कुछ लोगों को ये मिल चुका है, तो यहाँ पे आपको भी ये मिल सकता है, ठीक है गाइस। तो यहाँ पे आप देखेंगे, अब यहाँ पे आप मैसेज कर सकते हैं किसी को भी और एडिट कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों पहले आपने देखा होगा यहाँ पे हम लॉन्ग प्रेस करते थे तो यहाँ पर एक और भी ऑप्शन आते थे। अब दोस्तों व्हाट्सअप ने क्या नया वो निकाला है, क्या निकाला है कि पहले हम जैसे कि हमने यहाँ पे मैसेज किया है जान, अब मैं इसको एडिट करना चाहूँगा तो दोस्तों जैसे ही मैं लॉन्ग प्रेस करूँगा तो यहाँ पे डिलीट का, डिलीट एवरीवन का, डिलीट सेल्फ का और ये ऑप्शन आते थे। लेकिन अब वहाँ पे व्हाट्सअप ने वो ऑप्शन को यहाँ पे रिमूव करके यहाँ पे ये लगा दिया एडिट का ऑप्शन, यानी कि सामने वाले व्यक्ति कंफ्यूज रहता है कि इसने मुझे क्या सेंड किया था और इसने वापस डिलीट क्यों कर दिया, तो वो कंफ्यूज रहता है, वहाँ पे क्यूरियोसिटी बनती रहती है। यहाँ पे आप देखेंगे delete for everyone, delete for me, cancel का आते थे यहाँ पे ऑप्शन। अब यहाँ पे डिलीट एस कर देते थे हम इस तरीके से, तो सामने वाला व्यक्ति कंफ्यूज रहता था, उसको चिंता रहती थी कि आखिर इसने डिलीट क्या किया है। तो उन सब चीज़ों को देखते हुए यहाँ पे व्हाट्सअप ने ये हटा दिया डिलीट वाला। यहाँ पे ये मान लो कि अब यहाँ पे एडिट का कर दिया कि आप सिर्फ एडिट ही कर सकते हैं, यहाँ पे मैसेज को, यहाँ पे चैट को आप एडिट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपको मैंने बता दिया है। अब दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ यहाँ पे लाइक कर दीजिएगा और यहाँ पे कमेंट बॉक्स में व्हाट्सअप लिख के चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा और तभी आप नई वीडियो देख पाएंगे। तो यहाँ पे इतना सा काम आप ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों। धन्यवाद।